भारतिय परमपरा में अगनी के साथ आरती और पूजा करना आम है जब कोई गुरू या किसी देवता या मूर्ती या गंगा की आरती करता है तब क्या होता है? फिर लोग आरती लेकर अपने चहरे पर लगाते हैं क्या आरती के बाद अगनी में कुछ बदल जाता है? अगर उस रूप से कुछ उर्जा निकल रही है और आप उससे जुड़ना नहीं जानते या आप में जुड़ने की ख्षमता नहीं है पर आप जुड़ना चाहते हैं तो अगनी आप दोनों के आपस में जुड़ने का एक अच्छा माध्यम है जैसा कि हमने कहा है अगनी का इस्तेमाल कई तरीके से लोगों को जुड़ने के लिए होता है अगनी के बिना भारत में कोई शादी नहीं होती क्योंकि अगनी की मदद से लोगों को जुड़ा जाता है चाहे मेल शानी रिखो भावनाओं का हो या आध्यात्मिक अगनी के बिना मेल नहीं होता इसी तरह से अगर कोई रूप चाहे वो चित्र हो या देवता की मूर्ती हो अगर उससे खास उर्जा निकल रही है तो खुदखोस उर्जा से जोड़ने के लिए अगनी एक अच्छा साधन है तो आप देखेंगे जब आप देवी मंदर जाते हैं जैसे ही कुछ लोग इखटा हुए अगनी ताकि वो जोड़ पाए ऐसा नहीं है कि वो बिना आग के नहीं जुड़ेंगी वो जुड़ेंगी पर आपको गुरहनशील बनाने के लिए आपको उसके लिए उपलब्द बनाने के लिए आपको ऐसा बनाने के लिए कि आप अगर देखें अगर आप तत्वों के हिसाब से देखें तो आप लोगों में मौझूद पृत्वी या पानी से नहीं जुड़ सकते, पर अगर लोगों के बीच अगनी हूँ, तो कुछ है जो जुड़ जाता है, तो ये पूरी प्रक्रिया आपको उस आयाम से जोड़ती है, देवता के चारों और घूमने वाली अगनी की आभा में, दिवता का गुणा गया है, अगनी में नहीं, अगनी के चारों और मौझूद आकाश तत्व में दिवता का गुणा गया है, तो जब आरती आप तक पहुँचे, तब आग में हाथ मत डालिये, उसके चारों और मौझूद आकाश तत्व को लेकर, अपनी आखों पर, या सि यानि आप अपनी भलाई के लिए दिव्यता का कुछ तत्व लेकर उसे अपना एक हिस्सा बना लेना चाहते हैं तो पूरी आर्थी प्रक्रिया इसी दिशा में एक प्रयास है ये ये तमाम चीजें आपकी मदद कर सकती हैं हमें अपनी आग को धीरे धीरे विकसित करने में मदद करती हैं पर सबसे बढ़कर योग विज्ञान में कई ऐसी प्रक्रियां हैं जिनमें आग नहीं जलाई जाती है सारी आग अंदर ही जलाई जाती है तो इसलिए कथाओं में कहा जाता है कि योगी तप करते थे तप यानि गर्मी या आग तो वे अपनी अग्मी खुद पैदा करते हैं तो जब भीतरी संभावनाएं जादा नहों तब बाहरी मदद ज़रूरी होती है तो बाहरी मदद ज़रूरी नहीं होती ये इसका एक सरल पहलू है झाल झाल